नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News, मैं हूं आपके साथ अंकुर पांडे। रुक करते हैं uttar pradesh की खबरों का। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने मथुरा दौरे के दौरान अधिकारियों की क्लास लगाई। बता दें कि, अ, वेटनरी कॉलेज में विकास कार्यों की समीक्षा के दौरान अधिकारियों को CM Yogi ने जमकर लताड़ा है और स्पष्ट शब्दों में यह भी कहा कि ब्रज के विकास में कोई भी लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। साथ ही कहा कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर बांके बिहारी मंदिर में हुए हादसे के बाद भी आप लोगों ने कोई ठोस योजना नहीं बनाई। आए दिन श्रद्धालु घायल हो रहे हैं, मुझे पल पल की जानकारी मिल रही है, आप लोग भले ही ना बताएं। साथ ही CM Yogi ने आगे यह भी कहा कि यदि आप लोगों के काम ना करने का मन हो तो मुझे बता दीजिए, मेरे पास कई अच्छे अफसर भी हैं जिन्हें यहां तैनात कर दिया जाएगा, लेकिन ब्रज के विकास में लापरवाही बरतने वाले अधिकारियों को किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जिसके बाद सीएम के सख्त तेवर देखकर अधिकारियों के माथे पर चिंता की लकीरें दौड़ गईं। समाजवादी पार्टी ने मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव के लिए प्रत्याशी का ऐलान कर दिया है। बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी और पूर्व सांसद डिंपल यादव चुनाव लड़ेंगी। यह सीट मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद खाली हुई है। मैनपुरी सीट पर यादव परिवार का कई दशकों से कब्जा है। मुलायम सिंह यादव की राजनीतिक विरासत को अब डिंपल यादव संभालेंगी। राजधानी लखनऊ में डेंगू के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए नगर निगम और जिला प्रशासन ने पूरे राज्य में विशेष अभियान चलाया, जिसके तहत प्रदेश के 110 वार्डों में फॉगिंग और लार्वा दवा का छिड़काव किया गया। बता दें कि डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक की बैठक के बाद यह बड़ा एक्शन लिया गया और इसका कार्यभार नगर निगम की एक बड़ी टीम को सौंपा गया। पीलीभीत जनपद में अपना दल एस के कार्यकर्ताओं ने एक बैठक का आयोजन किया। इस बैठक में अनुप्रिया पटेल को पुनः निर्विरोध राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए जाने पर कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर देखने को मिली, जिसके चलते कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे का मुंह मीठा भी कराया। साथ ही आगामी नगर निकाय चुनाव को लेकर चर्चा की। तो वहीं मामले पर जानकारी देते हुए जिलाध्यक्ष वेद प्रकाश गंगवार ने बताया कि हमारी पार्टी को राष्ट्रीय दर्जा मिल चुका है, जिसको लेकर कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह और खुशी का माहौल है। साथ ही कहा कि हमारी पार्टी आगामी नगर निकाय चुनाव में सक्रिय रूप से शामिल होगी।
आज जो बैठक का आयोजन किया गया है, हमारी पार्टी अपना दल एस uttar pradesh में मान्यता प्राप्त पार्टी हुई है, तो इसी उपलक्ष्य में पार्टी मान्यता होने के बाद में राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन अनुप्रिया पटेल जी फिर पुनः राष्ट्रीय अध्यक्ष निर्विरोध हुई हैं, तो उसी खुशी में मिष्ठान वितरित किया जाएगा।
फिलहाल यहां पर वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते अगली खबर की ओर। पीलीभीत के सेहरामऊ थाना क्षेत्र में चौकी पर तैनात होमगार्ड ने सिपाही पर आरोप लगाए हैं। सिपाही शराब पीते हैं और शराब के नशे में ही ड्यूटी करते हैं, ये आरोप लगाए गए। साथ ही होमगार्ड का कहना है कि शराब के नशे में ही सिपाही ने होमगार्ड की पिटाई की, जिसकी शिकायत चौकी इंचार्ज और थाना प्रभारी निरीक्षक से की गई, लेकिन अब तक इस मामले में कोई कार्यवाही नहीं की गई। जिसके बाद पीड़ित होमगार्ड ने एसपी के व्हाट्सएप नंबर पर तहरीर भेजकर सिपाही पर कार्रवाई की मांग की। उसके बाद भी अब तक मामले में सिपाही पर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है।
चौकी पर सारे सिपाही दारू पीते हैं, पूरी चौकी साहब दारू पीती है। हम भी साहब जाते हैं रात को गढ़वा चौकी ड्यूटी करने, तो जब हम ड्यूटी पहुँचे हम कुर्सी डाल लिए, कुर्सी डालने के बाद साहब हम बैठ गए। तो रोहित बफर है, रोहित बफर कहा तो उनसे, नाम तो उनको रोहित है लेकिन बफर बफर कहा था, माथुर है बफर नाम से। जब उनसे हमारी बदतमीजी हुई, उनने माँ बहन गाली दी, हर तरीका से बोले वो नन्हे फालवर प्राइवेट है उससे तुझे पिटवाएंगे। तो हम कहे अब ये चार पांच लोग हो गए तो हम साहब चले गए दरोगा जी के कमरा। दरोगा जी से राजीव चौहान साहब हमने रात में जगाओ, रात में जब जगाओ के बाद में राजीव चौहान दरोगा जी ने नंबर दिया मुझे सेरामऊ कोतवाल साहब, ले बोले बात कर लो। हमने साहब बात करी, ना राजीव चौहान ने सुनी ना उनने कोतवाल साहब ने सुनी। उसके बाद हम कल साहब आए, छः तारीख मैटर है जे, कल हम आए पूरनपुर, तो हमने एक एप्लीकेशन लिखाई, लिखाने के बाद मैंने व्हाट्सअप करवाई साहब। फिर सीओ साहब फ़ोन गया रात ग्यारह बजे, सीओ साहब ने नहीं बात करी, लेकिन ड्राइवर साहब बोले हम ड्राइवर बोल रहे हैं। हमने कहा ठीक है बताओ साहब। तो बोले यहाँ आ जाओ ऑफिस में। हम साहब रात ग्यारह बजे ऑफिस में आए, बताओ रात ग्यारह बजे कौन से निर्णय हो रहो साहब।
पीलीभीत जनपद के काला मंदिर के पास निःशुल्क चिकित्सा शिविर का आयोजन हुआ, जिसके पहले दिन ही शिविर में सैकड़ों पुरुष और महिलाओं की भारी भीड़ देखने को मिली। यहां पर यह भी बता दें कि इस शिविर में कई प्रमुख बीमारियों का निःशुल्क उपचार किया जा रहा है, जिसमें शहर के प्रमुख अस्पतालों के डॉक्टर मौजूद होकर अपनी सेवाएं दे रहे हैं, जो कि लगातार दस दिनों तक यूं ही जारी रहेगा।
जी, ये स्वास्थ्य शिविर आज हमने शुरू करा है वार्ड नंबर 19 से काले मंदिर के प्रांगण में ही, और इसमें हम जनरल जो बॉडी में समस्याएं रहती हैं, दर्द की, सूजन की, आजकल डेंगू की वजह से बुखार इतना है, तो उसके लिए एक जनरल फिजिशियन, एक स्त्री रोग विशेषज्ञ जो महिलाओं की मासिक धर्म की समस्याएं हैं और अन्य तरह की समस्याएं होती हैं जो महिलाएं आमतौर पे नहीं बताती हैं, उनके बारे में दांतों का शिविर और नेत्र का शिविर, हमने चार सेगमेंट को लेके आज का ये स्वास्थ्य शिविर आयोजित किया है। और हमारा प्लान ये है कि हम इसको 10 दिन तक लगातार करेंगे और पीलीभीत के जो हमारे 27 वार्ड हैं, हर वार्ड में हम ये free health checkup camp dental और मेडिकल का ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं इस बार। जी, हमने लोकल के डॉक्टर्स इसीलिए रखे हैं, जैसे हमने आई के लिए सीतापुर आई हॉस्पिटल लिया है, तो पेशेंट यहाँ पे पर्चा बनवाने के बाद उसको आगे की सेवाएं के लिए वो वहाँ पे जा सकता है। डेंटल के लिए हमने एसएस हॉस्पिटल से लिया है, डॉक्टर सुचि हैं, तो आगे की दांतों की सेवाओं के लिए वो एसएस हॉस्पिटल जा सकते हैं। हमारे साथ डॉक्टर अनुरिता हैं, नकटे दाने पे इनका क्लिनिक है और नर्सिंग होम है और हमारे साथ डॉक्टर शांतनु चौधरी हैं कुसुम हॉस्पिटल के। तो हमने लोकल के डॉक्टर्स लिए हैं ताकि पेशेंट्स को आगे भी सेवाओं का उपयोगिता मिल पाए।
गाजियाबाद में लोनी के चिरौडी गांव में ट्रॉली में रखे पशुओं के चारे में आग लग गई। मामले पर जानकारी मिलते ही दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और किसी तरह से आग पर काबू पाया गया। मामले पर जानकारी देते हुए ट्रक चालक ने बताया कि बिजली के तार टच होने से ट्रक में भयंकर आग लगी, जिसके कारण ट्रॉली में रखा सारा चारा जलकर राख हो गया। फिलहाल हमारे इस खास बुलेटिन में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए TNP News के साथ। नमस्कार।